हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल फाइनल कटोफ है वो हम देखेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स आप सभी को पता चल गया होगा कि जो परसेंटाइल हमारा जो मैथट है उसके अंदर जो हमारे रा मार्क्स होते हैं रा मार्क्स रा मार्क्स का मतलब परसेंटाइल में करती है ठीक है तो अब हम देखें कि आपने यूटूब के उपर देखा होगा कि जो टीचर हैं नामी टीचर हैं और जो बड़े यूटूबर्स हैं वो बता रहे हैं कि मेल कोंस्टेबल की जो कटोफ है वो परसेंटाइल के अंदर कितनी जाएगी वह जो फीमेल कॉंस्टेबल का जो रजल्ट आये था उसके अंदर हम देखें कि जो जर्णल की जो कोटोफ है वो 108 परसेंटायल के आसपास गई थी ठीक है क्योंकि परसेंटायल मैथड में रा माक्स का वो फैदा नहीं होता यानि जो परसेंटायल आई है उसके अंदर जो एक्स परसेंटायल के बेस पर जो बनाई जाती है और उसके साथ हम बात करें रा माक्स का कोई फैदा नहीं होता ठीक है क्योंकि इनको परसेंटायल के अंदर कनवर्ट कर लिए जाता है तो हम अगर फीमेल का जो रजल्ट आयठा छीक है फीमेल कोउश्टेबल का जो रजल्ट आयठा उसके अंदर देखें तो जो पोश्ट थी वो कितनी थी? ग्यारा सो पोश्ट थी टोटल ही और मेल कोंश्टेबल के अंदर कितनी है पिचपन सो पोश्ट है यानि पांच गुना जादा पोश्ट है फीमेल से ठीक है उसके बाद हम बात करें लगबग बहुत सारी जो लड़कियां थी वो पोश्ट ग्रेजवेट थी वो भी क्या है लड़कों के बराबर है यानि हम बात करें तो जो उनके एक्स्ट्रा मार्क्स थे ना एक्स्ट्रा मार्क्स थे वो लड़कों के बराबर ही थे ठीक है ना ऐसा तो था नहीं कि लड़कों के extra marks है वो ज़्यादा होते हैं इसलिए जो cut of है वो ज़्यादा से लिजाएगी लड़कियों से तो ऐसा भी नहीं है ठीक है लड़के अगर post graduate है तो लड़कियां भी थी लड़कों गर्मे अगर नोकरी नहीं थी तो लड़कों गर्मे भी नोकरी नहीं थीक है फादरलेस के marks उनकों मिलेंगे तो इनकों मिलेंगे यानि extra marks के अंदर लड़के वो लड़कियां भरबर थी तो फिर किस base के 1000 पे कहा जा रहा है कि जो लड़कों की कटोफ़ लड़कियों से ज़्यादा रहेगी समझ गए अगर लड़कियों की जर्नल में 108 बनी थी तो जर्नल की पोस्ट भी कम थी तो लड़कों की जो पोस्ट है वो 5 गुणा है तो परसेंटाइल आपकी फाइनल के अंदर कम आएगी और वो कितनी आ सकती है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ कि जो लड़कों की फाइनल कटोव है परसेंटाइल के बेस पे वो कितनी रह सकती है तो चलिए देखते है तेकिये फ्रेंड्स परसेंटाइल के अदार पे मैंने ये कटोव बनाई है अपनी तरफ से इसके अंदर कुछी भी नहीं किया है तो जनर्नल की है वो परसेंटाइल के अंदर जो को टोफ हो रह सकती है 105.5 परसेंटाइल यानि 105 परसेंटाइल से उपर रहेगी और 105.5 के आसपास आपको दिखेगी अभी 108 या 110 क्यों नहीं जारी क्योंकि जो लड़कों की जो सीट है ठीक है ना जो वकेंसी है वो लड़कियों से 5 गुना ज़्यादा है 5 गुना ज़्यादा बहुत होता है 5 गुना ज़्यादा तो आपकी कट्टोफव हो 105.5 परसेंटाइल के आसपास ही आपको दिखेगी जनर्नल के अंदर EWS की बात करें तो 104.7% के आसपास आपको दिखेगी ठीक है BCB की 104.4 के आसपास दिखेगी यह थोड़ी बहुत उपर नीचे हो सकती है लेकिन आप देखे लेना इसके आसपास यह आपको दिखेगी 1% कम भी हो सकती है 1% जादा भी हो सकती है प्लस मैनस 1% है आपको इसके दर मानके चलें BCA की 103.1% के आसपास आपको दिखेगी अब मैंने यह जो कटोफ आपको बताई है परसेंटाईल पे यह क्यों बताई है क्योंकि लडकियों से 5 गुना जादा पोस्ट है ठीक है पांच गुना जादा पोस्ट है तो प्रसेंटाइल आपकी डाउन आएगी ठीक है 110 प्रसेंटाइल जाएगी अपने आप ही अपने मन गड़त कानिया लिख दी 110 प्रसेंटाइल 110 कैसे हो सकती है क्योंकि यहां पर जो रामाक्स है उनका तो कोई फाइदा नहीं है राम कि ऐसी ही आपको रहेगी अब इसके वो कहेंगे कि 110 प्रसेंटाइल क्यों से लिगी क्योंकि लड़के है वो उनके पास 12 बारा नमर है उनके पास 15 15 नमर है वो लड़कियों के पास भी थे ठीक है लड़के है वो पोस्ट ग्रेजुएट है तो जुरूरी तो नहीं है ना आ हमान लीजिए जैसे हमारी 38,000 के आसपास केंडिडेट है वो पीच्ट के लिए बुलाए गए है उसमें से अगर आप देखेंगे तो 2000 जो केंडिडेट है या जो 25,000 केंडिडेट है वो आपको पोस्ट ग्रेजुएट मिलेंगे ठीक है तो यानि इनका कहने का मतलब है कि 25, जार के डाइजार लगेंगे तो क्योंकि अभी PhD बाकी है PMT बाकी है ये डाइजार में से आपको 1000 ही फाइनल लिस्ट में नजर आएंगे ठीक है समझे रहे हो कहने का मतलब तो 110 जाएगी या बिलकुल नहीं जाएगी आप किसी के बैकाओं में मत आएं आपको 105.5 जनल की द लगा के चलें इसे जादा नहीं जाएगी गबराने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको एक टोफ अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले सभी वीडियो के लिए आप नोटि